सामने maths का क्वेश्चन लेकर आए। क्वेश्चन क्या बोला, फाइंड एक्स, और यहाँ पे दिया हुआ x factorial equal to six factorial into seven factorial. तो हमें यहाँ पर एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। हमारा क्वेश्चन दिया, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है x factorial equal to six factorial into seven factorial, ठीक है। तो, तो यहाँ पर हमें फैक्टोरियल कुछ बेसिक चीजें जानने हैं। तो देखिए वो क्या चीजें हैं, देखिए मैं आपको बताऊं। जैसे मान लीजिए कि हम जानते हैं कि सेवन फैक्टोरियल हमारा क्या होता है, seven into six into five into four into three into two into one, ये होता है, ठीक है। मैं पेज को थोड़ा इधर कर दूं, ठीक है, ये होता है, ये हम सभी जानते हैं। सेवन फैक्टोरियल क्या होता है, seven into six into five into four into three into two into one, ठीक है। यह फॉर्मूला कौन सा लगा है, एन फैक्टोरियल का लगा है फॉर्मूला, जो कि होता है n, n minus one, n minus two और इसी से डैश डैश करके इंटू वन तक चला जाता है। तो ये वाला फॉर्मूला जो है आपका इसमें लगा है, ठीक है, जो कि आपने क्लास इलेवंथ में पढ़ा होगा। तो सेवन फैक्टोरियल हमारा ये होता है। आप देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सेवन फैक्टोरियल में ये सेवन को छोड़ दीजिए, बाकी ये six into five into four into three into two into one, ये किसका फैक्टोरियल बनना है, ये आपका सिक्स फैक्टोरियल बनना है कि नहीं, क्योंकि हम जानते हैं सिक्स फैक्टोरियल क्या होता है, six into five into four into three into two into one, ये होता है। तो यहाँ पर देखिए जो सेवन फैक्टोरियल है, इस सेवन फैक्टोरियल को हम क्या लिख सकते हैं, ये सेवन जो है यहाँ पे लिखिए इंटू, और ये जो पूरा टर्म है six into five into four into three into two one, देखिए यहाँ पर ये है ना, ये किसके बराबर है, सिक्स फैक्टोरियल के बराबर। तो हम यहाँ पर इस पूरे की जगह क्या लिखेंगे, सिक्स फैक्टोरियल लिख सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि हम सेवन फैक्टोरियल को दूसरे तरीके से ये ऐसे भी लिख सकते हैं, सेवन इंटू सिक्स फैक्टोरियल, ठीक है। अब उसके आगे देखिए एक और चीज जान लीजिए। अब उसी तरीके से मान लीजिए कि एट फैक्टोरियल है, तो एट फैक्टोरियल को हम क्या लिखते हैं, eight into seven into six into five into four into three into two into one, ये होता है। अब इसमें देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये एट फैक्टोरियल है तो एट फैक्टोरियल में ये एट यहाँ पर लिखिए इंटू, और बाकी ये जो पूरा है ना seven six five four three two one जो इंटू में है, ये किसका फैक्टोरियल बनना है, ये पूरा सेवन फैक्टोरियल का बनना है। ये पूरा सेवन फैक्टोरियल का ही तो फॉर्मूला है। तो इसके जगह हम क्या लिखेंगे, ये पूरा ना लिख करके इसके जगह हम क्या लिखेंगे, सेवन फैक्टोरियल लिखेंगे। उसी तरीके से अगर आप नाइन फैक्टोरियल लिखना चाहें तो नाइन फैक्टोरियल को हम नाइन इंटू एट फैक्टोरियल लिख सकते हैं कि नहीं। जैसे हमने एट फैक्टोरियल, ये एट फैक्टोरियल को एट इंटू सेवन फैक्टोरियल लिखा, सेवन फैक्टोरियल को हम सेवन इंटू सिक्स फैक्टोरियल लिखा, उस तरीके से नाइन फैक्टोरियल को हम ऐसे लिख सकते हैं। फिर उसी तरीके से टेन फैक्टोरियल को हम टेन इंटू नाइन फैक्टोरियल लिख सकते हैं ना। तो ये आपको समझ में आया। आप चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। हमारा क्वेश्चन क्या है, x factorial equal to six factorial into seven factorial, ये है, ठीक है। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे ये एक्स फैक्टोरियल लिखिए इक्वल टू ये सिक्स फैक्टोरियल यहाँ पे लिखिए इंटू, और सेवन फैक्टोरियल का फॉर्मूला क्या होता है हम जानते हैं, सेवन इंटू पूरा लिखिए seven into six Into five into four into three into two into one लिख लिया। इस सेवन फैक्टोरियल का seven six five four three two one सब इंटू में लिख लिया। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये है आपका एक्स फैक्टोरियल इक्वल टू, अब यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये सेवन और ये इंटू सिक्स फैक्टोरियल, इनके बीच में इंटू का साइन है तो इन दोनों को एक साथ लिखिए। तो पहले मैं सेवन लिखती हूँ इंटू और ये क्या है आपका सिक्स फैक्टोरियल, तो इनको आप ब्रैकेट में ऐसे लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद ये पूरा जो टर्म है ना इसको यहाँ पे लिखिए, क्या है six into five into four into three into two into one लिख लिया यहाँ पर, ठीक है। पेज हम ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये आपका थ्री लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये क्या है एक्स फैक्टोरियल है, यहाँ पे एक्स फैक्टोरियल लिखिए इक्वल टू, अब देखिए इसका मैंने फॉर्मूला आपको बता दिया, सेवन इंटू सिक्स फैक्टोरियल किसके बराबर होता है, ये देखिए यह है ना सेवन इंटू सिक्स फैक्टोरियल किसके बराबर है, सेवन फैक्टोरियल, तो इसके जगह हम क्या लिखेंगे सेवन फैक्टोरियल, ठीक है। ये तो सेवन फैक्टोरियल के बराबर हो गए इंटू, अब यहाँ पे देखिए ये पूरा टर्म यहाँ पे लिखिए क्या है six into five into four into three into two into one लिख लिया। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये है एक्स फैक्टोरियल इक्वल टू ये क्या है आपका सेवन फैक्टोरियल इंटू, अब यहाँ पे देखिए ये फोर और ये टू, ठीक है, ये ये सिक्स और फाइव पहले यहाँ पे लिखिए सिक्स इंटू फाइव इंटू ये क्या है थ्री और ये वन, इसको पहले लिख लीजिए, और ये जो फोर और ये टू है इनको एक साथ लिखिए, ठीक है, इनको ब्रैकेट में कर सकते हैं क्योंकि आपस में सब इंटू में है। ये हो गया। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये हो जाएगा एक्स फैक्टोरियल इक्वल टू ये है seven factorial into six into five into three into one और ये आपका फोर इंटू टू, ये देखिए इंटू है, फोर टू जो क्या होता है एट, यहाँ एट लिखिए, ये हुआ। अब एक्स फैक्टोरियल देखिए अब क्या करेंगे यहाँ पर, अब इसके आगे क्या करेंगे, ये सेवन फैक्टोरियल और ये एट, इनको एक साथ लिखिए, ठीक है। तो सबके बीच में इंटू का साइन है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहले एट लिखते हैं, एट इंटू और ये क्या है सेवन फैक्टोरियल, इन दोनों को एक साथ ले लिया इंटू और बच क्या रहा है आपका, ये बच रहा है, तो इसको यहाँ लिखिए six into five into three into one लिख लिया यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये आपका जो एट इंटू सेवन फैक्टोरियल है, इसको मैंने क्या बताया था, ये किसके बराबर होगा आपका, यहाँ मैंने आपको सब समझा दिया। देखिए यहाँ पर एट इंटू सेवन फैक्टोरियल, देखिए एट इंटू सेवन फैक्टोरियल किसके बराबर है, एट, एट फैक्टोरियल के बराबर है, ठीक है। तो इसके जगह हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, एट इंटू सेवन फैक्टोरियल, इसकी जगह हम एट फैक्टोरियल लिखेंगे। ये आपको समझ में आया इंटू। अब यहाँ पे देखिए आपको ये six five three into one बच रहा है ना, तो देखिए सिक्स को हम तोड़ के टू इंटू थ्री लिख सकते हैं इस सिक्स की जगह लिख दिया। अब क्या बच रहा है, five into three into one ये बच रहा है, ठीक है। अब इसके आगे देखिए क्या करेंगे, एक्स फैक्टोरियल इक्वल टू ये है आपका एट फैक्टोरियल इंटू, अब ये थ्री और ये थ्री इनको आपस में इंटू कर लीजिए, थ्री थ्री जा, ये क्या हो जाएगा थ्री इंटू थ्री नाइन हो जाएगा, तो इसकी जगह नाइन लिख लीजिए। बच क्या रहा है आपका टू बच रहा है और ये फाइव और ये वन बच रहा है, तो यहाँ पे टू फाइव और वन साथ में लिखिए। ये आपको समझ में आया। पेज हम ऊपर करते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, एक्स फैक्टोरियल इक्वल टू, इन दोनों को एक साथ लीजिए, तो ये देखिए एट फैक्टोरियल इंटू नाइन है, तो हम इसको नाइन इंटू एट फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं, लिख दिया और इनको ब्रैकेट लगा दीजिए, इंटू ये आपका क्या बच रहा है two into five into one बच रहा है, तो ये हो जाएगा एक्स फैक्टोरियल इक्वल टू, और अभी मैंने आपको ऊपर बताया कि नाइन इंटू एट फैक्टोरियल किसके बराबर होता है, ये देखिए नाइन इंटू एट फैक्टोरियल, ये देखिए ये किसके बराबर होता है, नाइन फैक्टोरियल के बराबर होता है। तो इसके जगह हम क्या लिखेंगे, नाइन फैक्टोरियल। किसके जगह, इसके जगह हम क्या लिखेंगे, नाइन फैक्टोरियल इंटू, अब यहाँ पे देखिए ये इसको इंटू कीजिए आपस में, तो टू फाइव जा टेन, टेन वन जा टेन, ये हो गया, ठीक है। अब इसको कैसे लिखते हैं, नाइन फैक्टोरियल इंटू टेन है, तो बीच में इंटू का साइन है तो टेन पहले लिखिए और नाइन फैक्टोरियल बाद में लिखिए, ठीक है। तो देखिए एक्स फैक्टोरियल इक्वल टू, अब यहाँ पे देखिए ये किसके बराबर होता है, ये भी मैंने आपको दिखा दिया, ये किसके बराबर होता है, टेन इंटू नाइन फैक्टोरियल, ये देखिए टेन इंटू नाइन फैक्टोरियल ये किसके बराबर है, टेन फैक्टोरियल के बराबर है। तो हम इसके जगह क्या लिखेंगे, इस पूरे की जगह, इस पूरे के जगह हम लिखेंगे, इसके जगह हम क्या लिखेंगे, टेन फैक्टोरियल, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ एक्स फैक्टोरियल है, यहाँ टेन फैक्टोरियल है, दोनों में फैक्टोरियल लगा है, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स की वैल्यू आएगी टेन। तो यहाँ पर आंसर क्या आया हमारा, टेन आया। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आ गया।